गुड़ थाना के लापरवाही मामला अब पहुंचा है मामला पुले सधीक्षा कर्याले रीवा जहां मौगंच से SGOP साब यह पूरे सबे आवेदन कर ले रहे हैं श्य कर लीवा पर जानले सबाना कर गोटरा और यह रहे हुआ हुँड़ तर बोको मम कंद लगार अवेदन इनके सिर मेंृद और इनके मेल सी गुर्ठ आनसे कराई गई यह चार दिन हो गया है पीडित प्रक्ष लगातार जो है भटक रहा है एफ आई आर दर्ज कराने के लिए पीडित पक्ष का आरोप है कि समझोते का दबाव पनाया जा रहा है चन्रमन तीवारी करके उनका आडियो भी है उनके पास कि जो कह रहे हैं कि दो-चारहजार उपए लेके मामले को खत्म किया जाए तो क्या कहेंगे जरीस मामले को लिए कि आडियो को अभी मेरे समक्ष नहीं आया है आवेदन आया है मैं आवेदन पेसे ही गुड़ थाना प्रभारी का निर्देशित की इनगा है अपने परिवार के बहुत ख्या लकब दनेवाद प्रड़ अगर लूट की बात आती है तो उसमे धारा बढ़ा दी जाएगी प्रड़ देने के लिए उनके दवरा गये तो परंतु प्रावर लेने नहीं पहुंचा भी वर्कमान में निर्देशित क्या गया है प्रावर जाएंगो फ्रावर की पपी मिल जाएगी इसन पुलिपकरने का जोड़े होाँ मावला दंगाने का सवाली पैदा नहीं होता अगर एफ़र पंजिबर नहीं होती तो बास हमें नाती जड़ तिनसो चोओ इस तो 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 यह एंगा एधारी 324 सुफिशेंट होती है गर्स जरकी चोट जो शार पर हब जक्स है 324 इसे में लगती है और सब्रहते वाले की सांटे क्या प्रहते है अब उस्से जादा में प्रहता है